श्री कृष्ण और सुदामा आश्रम में शिक्षा ग्रहेन करते थे और युवा अवस्था में थे। एक दिन आश्रम में लकडिया समाप्थ हो गई और गुरु माता परेशान होने लगी। श्री कृष्ण और सुदामा पोटली लेकर आग्या मान कर लकडिया लेने के लिए जंगल में चले गए। सभी जंगल में पहुचकर लकडिया इकठी करने लगे। लगभग सभी ने लकडिया इकठी कर ली थी। लेकिन साम हो गई थी। का नाम ही नहीं ले रही थी। तो श्री कृष्ण और सुदामा ने सोचा कि हम एक पेड़ पर चड़ जाते हैं जिससे हम बारिश में भीगने से बच जाएंगे। दुर्भा ग्यवश ऐसा नहीं हुआ दोनों पेड़ पर तो चड़ गए लेकिन वह भीगने से नहीं बचे। बारिश भी अधिक तेज होने लगी थी। बहुत ज्यादा रात हो गई लेकिन बारिश नहीं रुकी। दोनों ठंड के मारे काम प्रहे थे। तभी सुदामा को याद आया कि गुरु माता ने हमें चने की पोटली दी थी। सुदामा ने मन ही मन सोचा कि श्री कृष्न को याद नहीं है कि गुरु माता ने हमें चनों की पोटली दी है। सुदामा चने चुपके चुपके खा रहे थे, श्री कृष्ण को चनों के चबाने के आवाज आ रही थी। तभी कृष्ण जी बोल पड़े, अरे सुदामा गुरु माता ने हमें जो चने की पोटली दी है उसमें से मेरा हिस्सालाव। सुदामा हैरान हो गए और कृष्ण से कहने लगे अरे मित्र मुझे लगता है वो चने कहीं गिर गए। श्री कृष्ण यह सुनते ही चुप हो गए वह जानते थे कि सुदामा चने खा रहा है लेकिन उन्होंने सुदामा को कुछ नहीं कहा। लेकिन समय बीटता चला गया और उन्हीं चनों की वजह से सुदामा बहुत ही दरिद्र यानी बहुत गरीब हो गए शायद वही चने सुदामा की गरीबी का कारण बने। आप क्या मानते हैं कमेंट जरूर बताएं करें। अगर यह कहानी आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाले चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।